हेलो, नमस्कार, स्वागत है आपके अपने channel cook together W savita में। दोस्तों, मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ kacche chawal और कच्चे आलू की रेसिपी, जो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और बहुत ही झटपट से बन करके तैयार हो जाती है और बिल्कुल यूनिक रेसिपी है। तो यहाँ पे देखिए, मैंने ले लिया है एक कटोरी चावल। चावल को पानी डाल करके बहुत ही अच्छी तरीके से धो लेंगे। और यहाँ पे देखिए, चावल धो लिया है मैंने। चावल आप कोई भी ले सकते हैं, मोटा या पतला। और फिर इसमें एक गिलास पानी डाल करके हम ढक देंगे चार से पाँच घंटे के लिए, या आप इसको पूरी रात सूख करके रख सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए, दो आलू ले लिया है। अब इस आलू को बहुत ही अच्छी तरीके से छील लिया है, छील करके धो लिया है। अब एक चाकू की सहायता से इसको टुकड़ों में इस तरीके से काट लेंगे। सारे आलू कट गए हैं। अब चावल को देख लेते हैं। चावल हमारा बहुत ही अच्छी तरीके से फूल चुका है। अब इसका पानी बाहर निकाल के एक जार के अंदर इसको ट्रांसफ़र कर लिया है। अब इस तरीके से थोड़ा सा पानी डाल करके इसको पेस्ट बना लिया। इस तरीके से, ना ज़्यादा पतला और ना ही ज़्यादा गाढ़ा। अब इसको निकाल लेंगे एक बाउल के अंदर। अब उसी बाउल में सारे आलूओं को डाल करके हमको पीस लेना है। अगर आपको ज़रूरत लगे तो थोड़ा सा एक दो चम्मच पानी डालकर इसको पीस सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए, ये पीस करके तैयार हो चुका है। अब इसको निकाल लेते हैं उसी बाउल के अंदर। अब इसको बहुत ही अच्छी तरीके से हमको मिला लेना है। अगर आपको ये बैटर थोड़ा सा पतला लगे तो आप इसके अंदर एक से दो चम्मच चावल का आटा या सूजी डाल करके इस तरीके से गाढ़ा बैटर तैयार कर लेना है। अब यहाँ पे देखिए, हरी मिर्ची ले लिया है, धनिया ले लिया है और दो कटे प्याज ले लिए हैं टुकड़ों में। मिर्ची आप कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने स्वाद के अनुसार। फिर एक चम्मच जीरा, आधा चम्मच हींग पाउडर और एक चम्मच कुटी लाल मिर्च, स्वाद के अनुसार नमक डाल करके और आधा इनो का पैकेट डाल करके इसको बहुत ही अच्छे तरीके से हमको मिक्स कर लेना है। तो दोस्तों, मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ चावल के कच्चे आलू के पकौड़े की रेसिपी, जो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। इस तरीके से हमको गाढ़ा सा बैटर तैयार कर लेना है। अब कढ़ाई में डाल देंगे अपना मनपसंद कोई भी तेल। तेल जैसे ही गर्म हो जाए इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़े इसके अंदर हमको खोट देना है। अब जैसे ही एक तरफ से हल्का गुलाबी पक जाए तो दूसरी तरफ हमको इसको पलट देना है। जब ये बहुत ही अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन हो जाए तो हम इसको बाहर निकाल लेंगे। तो दोस्तों, ये रेसिपी वीडियो आप कहाँ से देख रहे हैं, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट करके बताइएगा कि आप ये रेसिपी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं। तो दोस्तों, अच्छा खाएं, खुश रहें, तंदुरुस्त रहें। फिर मिलेंगे। Bye bye.